ये वीडियो पिछले वीडियो के कंटिन्यूशन में है। इस सेशन में हम दो एलईडी को Arduino Uno के साथ इंटरफेस करेंगे और उनको स्पेसिफिक इंटरवल से ऑन ऑफ करेंगे। उसका simulation ऑनलाइन सिमुलेटर Tinkercad में देखेंगे। अभी हम Arduino Uno का पिन कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे। उसके ऊपर जो माइक्रो कंट्रोलर है उसका नाम है ATmega three two eight P. उसका पैकेज का नाम है ड्यूअल इनलाइन पैकेज, जिसको छः एनालॉग इनपुट पिन होते हैं। Same micro controller Arduino Nano के ऊपर भी रहता है, लेकिन उसका पैकेज का नाम है टी क्यू एफ पी, जिसको आठ एनालॉग इनपुट पिन्स रहते हैं। एक साइड यूएसबी कनेक्टर दिया है, उस यूएसबी कनेक्टर से हम प्रोग्राम उसके अंदर डाउनलोड कर सकते हैं और डिबगिंग करते समय हम programming का डेटा कंप्यूटर पे देख सकते हैं। दूसरी साइड ज़ीरो से लेकर थर्टीन तक टोटली फोर्टीन डिजिटल आईओ पिन्स दिए हैं। पिन वन टी एक्स और पिन ज़ीरो आर एक्स ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं, जो यूआर्ट के टाइम काम में आते हैं। Pin third, fifth, six, ninth, ten and eleven can be use as a P W M pin. उसके ऊपर छोटा सा एक एरो दिखाया है, वो इंडिकेट करता है कि ये पिन पी डब्ल्यू एम के पिन्स है। और एक साइड में ए ज़ीरो से लेके ए फाइव तक छः एनालॉग इनपुट पिन्स है। अगर ये पिन्स हमें एनालॉग इनपुट पिन ऐसे इस्तेमाल नहीं करने हैं तो हम डिजिटल आईओ पिन्स ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑन बोर्ड 3.3 और 5 वोल्ट का पावर सप्लाई दिया है, उसके साथ ही मल्टीपल ग्राउंड्स भी दिए हैं। पिन नंबर 13 को एक एलईडी कनेक्टेड है जो एल कैरेक्टर से दिखाया है। ATmega three two eight P three अलग अलग कम्युनिकेशन को सपोर्ट करता है, जैसे कि एस पी I, UART और आई टू सी। अगर हम एस पी I इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टीन नंबर पिन इस्तेमाल करनी पड़ेगी। अगर हम यूआर्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ज़ीरो और फर्स्ट पिन हमें इस्तेमाल करनी पड़ेगी। अगर हमें आई टू सी कम्युनिकेशन इस्तेमाल करना है तो हमें ए फोर और ए फाइव पिन्स इस्तेमाल करनी पड़ेगी। Arduino programming करते समय हमें कुछ फंक्शन इस्तेमाल करने होते हैं। अभी हम Arduino के तीन अलग अलग फंक्शंस देखेंगे, पिन मोड, डिजिटल राइट और डिले। पिन मोड फंक्शन इस्तेमाल करके हम डेटा का डायरेक्शन सेट कर सकते हैं। जैसे कि मुझे एक पिन को आउटपुट ऐसे सेट करना है तो मुझे लिखना पड़ेगा pin mode into bracket pin का नंबर कॉमा आउटपुट। इधर पिन मोड में एम कैपिटल है और आउटपुट में सभी कैरेक्टर्स कैपिटल है। सपोज मुझे पिन नंबर थर्टीन को आउटपुट पिन ऐसी सेट करनी है तो मुझे लिखना पड़ेगा pin mode into bracket thirteen comma output.
ये लिखने से पिन नंबर 13 का डेटा का डायरेक्शन आउटवर्ड साइड रहेगा और उधर मैं एलईडी जैसे आउटपुट डिवाइस कनेक्ट कर सकता हूँ। सपोज कोई भी पिन अगर मुझे इनपुट ऐसी सेट करनी है तो मुझे लिखना पड़ेगा pin mode into bracket pin का number comma input. Suppose pin number 13 को मुझे इनपुट ऐसी सेट करनी है तो मुझे लिखना पड़ेगा pin mode into bracket 13 comma input. यहाँ इनपुट में सभी कैरेक्टर्स कैपिटल है। ये करने से pin number 13 as a input ऐसा सेट होने वाली है, so that I can connect input components like micro switch. अभी हम देखेंगे डिजिटल राइट फंक्शन क्या है। डिजिटल राइट फंक्शन से हम किसी पिन को हाई या लो सेट कर सकते हैं। सपोज मुझे कोई भी पिन को हाई सेट करना है तो मुझे लिखना पड़ेगा digital write into bracket pin का number comma high. Digital write में डब्ल्यू कैपिटल है और हाई में सभी कैरेक्टर्स कैपिटल है। सपोज मुझे पिन नंबर 13 को हाई सेट करना है तो मुझे लिखना पड़ेगा digital write into bracket 13 comma high. ये करने से वो पिन 5 वोल्ट सेट हो जाएगी। सपोज मुझे एक पिन को लो सेट करना है तो मुझे लिखना पड़ेगा digital write into bracket pin का नंबर कॉमा लो। ये करने से मेरा पिन लो सेट हो जाएगी। सपोज पिन नंबर 13 को मुझे लो सेट करना है तो मुझे लिखना पड़ेगा digital write into bracket 13 comma low. ये करने से पिन नंबर 13 0 वोल्ट सेट हो जाएगी।
अभी आखिर का फंक्शन है डिले फंक्शन। ये फंक्शन Arduino के माइक्रोकंट्रोलर को स्पेसिफिक टाइम के लिए बिजी रखता है और वो टाइम हमें मिलीसेकंड में स्पेसिफाई करना पड़ता है। Suppose if I write delay into bracket 1000, उसका मतलब है 1000 मिलीसेकंड के लिए Arduino का माइक्रोकंट्रोलर बिजी रहेगा और कुछ भी मीनिंगफुल काम नहीं करेगा। सपोज मैंने एक पिन को हाई किया है और उसके बाद ये डिले को ऐड किया है या इंसर्ट किया है, तो उसका मतलब है वो पिन हाई रहेगा उस ड्यूरेशन के लिए और उसके बाद ही हम उसका वोल्टेज लेवल चेंज कर सकते हैं।
तो ऐसे एज्यूम करो कि Arduino Uno को D6 पिन को ग्रीन एलईडी कनेक्ट किया है और D5 पिन को ब्लू एलईडी कनेक्ट किया है। ये दो लाइन पिन को नाम देने के लिए इस्तेमाल किए हैं, डिफाइन ग्रीन 6, डिफाइन ब्लू 5। उसके बाद सेटअप में इस दो पिन को आउटपुट ऐसा असाइन किया है। उसके बाद इस लाइन से ग्रीन एलईडी को हाई किया है और बाद में एक सेकेंड का डिले है। एक सेकेंड के डिले के बाद ब्लू एलईडी को हाई किया है और फिर एक बार एक सेकेंड का डिले है।
दोनों एलईडी ऑन होने के बाद ग्रीन एलईडी को पहला लो किया है, बाद में एक सेकंड का इंटरवल है। उसके बाद ब्लू एलईडी को भी लो किया है और एक सेकंड का इंटरवल है। ये साइकिल है रिपीट होने वाली है क्योंकि ये इंस्ट्रक्शंस लूप के अंदर डाले हैं। ये प्रोग्राम मुझे Arduino Uno के अंदर अपलोड करना है, तो मुझे पहला वो बोर्ड सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो टूल्स में जाओ और बोर्ड को Arduino Uno सेलेक्ट करो। अभी मेरा बोर्ड Arduino नैनो है, वो मैं चेंज करके Arduino Uno ले रहा हूँ। उसके बाद टूल्स में जाओ और पोर्ट चेक करो। मैंने अभी बोर्ड सिस्टम को कनेक्ट नहीं किया है, उसकी वजह से ये ऑप्शन डिसेबल है। तो वो ऑप्शन इनेबल होने के लिए मैं Arduino Uno को मेरे सिस्टम को कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी मैंने Arduino Uno को मेरे सिस्टम को कनेक्ट किया है, तो मैं फिर एक बार टूल्स में जाता हूँ और देखो अभी पोर्ट में कॉम फाइव Arduino Uno से दिखा रहा है, तो मुझे वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट करने के बाद मुझे अभी वेरीफाई करना पड़ेगा और वो चेक करेगा कि कोई एरर है क्या नहीं। अभी मेरा कंपाइलिंग पूरा हो चुका है। अभी ये प्रोग्राम मुझे अपलोड करना है। सो मैं अपलोड पे क्लिक करूँगा ताकि ये प्रोग्राम अपने बोर्ड के अंदर अपलोड हो जाएगा। अभी अपलोडिंग भी पूरा हो चुका है, इधर छोटा सा मैसेज आ रहा है, तो मुझे एक्चुअली आउटपुट क्या आ रहा है वो देखना पड़ेगा।
ये मेरा Arduino Uno है और उसके साथ ये दो एलईडी इंटरफेस किए हैं। प्रोग्राम एग्जीक्यूशन पहले से चालू करने के लिए मुझे ये रीसेट का बटन दबाना पड़ेगा। अभी मैंने रीसेट का बटन दबा के रखा है, इसलिए दोनों एलईडी ऑफ है। अभी मैं रिलीज़ कर रहा हूँ। रिलीज़ करने के बाद पहला ग्रीन एलईडी ऑन हो रहा है, उसके बाद ब्लू एलईडी ऑन हो रहा है। तो इस तरह मेरा प्रोग्राम एग्जीक्यूशन चालू है। अभी मैं सेम Simulation Tinkercad पे करूँगा।
अभी ये प्रोग्राम हम Tinkercad के लिए इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले Tinkercad को गूगल पे सर्च करो, जो पहला लिंक आएगा उसके ऊपर क्लिक करो तो आपको इस तरह कुछ इंटरफेस आएगा। बाद में साइन इन पे क्लिक करो। आप अपना गूगल का अकाउंट साइन इन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लॉगिन और पासवर्ड देने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। बाद में सर्किट को सिलेक्ट करो और क्रिएट न्यू सर्किट पे क्लिक करो। न्यू सर्किट के लिए आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। इधर अलग-अलग ऑप्शंस है, जैसे कि Rotate the circuit diagram और कंपोनेंट, बाद में delete, undo, redo, then annotation, उसके बाद व्यू एंड हाइड, बाद में सर्किट को अगर जूम करना है तो आप जूम भी कर सकते हैं। राइट साइड में कोड का ऑप्शन है, आप जो सर्किट चूज़ करने वाले हैं उसके, उसका Arduino कोड आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप सिमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं, बाद में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। इधर कंपोनेंट का एक कैटेगरी दिया है जिसमें बेसिक है और ऑल है। उसके बाद स्टार्टर के लिए basic, Arduino, circuit assembly and all ऐसे अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं। तो आप अकॉर्डिंग टू your requirement आप एक कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आ, अगर मैं बेसिक कंपोनेंट पे क्लिक करता हूँ तो ये मुझे लिस्ट आएगा, उसमें बहुत सारे बेसिक कंपोनेंट है, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद अगर मैं Arduino सेलेक्ट करता हूँ तो Arduino के साथ कुछ कंपोनेंट्स ऑलरेडी इंटरफेस किए हुए हैं, तो आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं और उसका programming कर सकते हैं। अभी मेरा रिक्वायरमेंट है कि Arduino Uno के साथ मुझे ब्रेडबोर्ड चाहिए, तो मैं ये पहला वाला कंपोनेंट ड्रैग करके मैं सर्किट ड्रॉप कर रहा हूँ। अभी ये मेरे पास सर्किट डायग्राम है। अभी मैं ब्रेडबोर्ड और Arduino Uno को थोड़ा सा रीअरेंज करता हूँ। अभी मैंने Arduino Uno और ब्रेडबोर्ड को रीअरेंज किया है। अभी मैं दो एलईडी और दो रेजिस्टेंस ले रहा हूँ, तो उसके लिए मुझे फिर एक बार बेसिक कंपोनेंट में जाना पड़ेगा। तो पहले मैं दो रजिस्टर ले रहा हूँ। मैंने रजिस्टर लिया है, उसका मुझे वैल्यू चेंज करना है। मैं वैल्यू ले रहा हूँ 220 ओहम। उसके बाद मुझे और एक रजिस्टर लेना है, तो मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। रजिस्टर का एक टर्मिनल मैंने ग्राउंड को दिया है और उसका वैल्यू भी मैं चेंज कर रहा हूँ, 220 कर रहा हूँ, 220 ओहम। अभी मैं एलईडी ले रहा हूँ, तो एलईडी को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। एलईडी का बड़ा टर्मिनल एनोड रहता है और छोटा टर्मिनल कैथोड रहता है। जो मेरा पहला एलईडी है उसको मैं ग्रीन कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ और मेरा दूसरा एलईडी है वो मैं ब्लू कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ। अभी मैं वायर कनेक्शन कर रहा हूँ। आप वायर का कलर भी चेंज कर सकते हैं। सेकंड वायर का कलर है मुझे ब्लू चूज़ करना है और पहला वायर का कलर मुझे ग्रीन ही रखना है।
अभी मैं एलईडी के एनोड मेरे पिन नंबर पाँच को और छः को कनेक्ट कर रहा हूँ। तो, तो ग्रीन कलर का एलईडी मुझे छः नंबर पिन को कनेक्ट करना है तो मैं छः को कनेक्ट कर रहा हूँ अभी। उसके बाद ब्लू कलर का एलईडी मुझे पाँच नंबर पे कनेक्ट करना है, मैं पाँच नंबर को कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी उसका कलर मुझे ब्लू चूज़ करना है तो मैं ब्लू कलर का वायर सेलेक्ट कर रहा हूँ। ग्राउंड का कनेक्शन हो चुका है, जो इधर से ग्राउंड दिया है इधर तक, और वो अपने आप रजिस्टर तक पहुंच रहा है। अभी मुझे उसका सिमुलेशन करना पड़ेगा, तो मैं अभी कोड पे क्लिक कर रहा हूँ। तो कोड में अलग-अलग ऑप्शन है, जैसे कि ब्लॉक, बाद में block plus text and text. तो मैं अभी टेक्स्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ। ऑलरेडी एक कोड लिख के आ रहा है जहाँ एलईडी ब्लिंकिंग के लिए प्रोग्राम किया है। पहले से ही हमने एक कोड लिख के रखा है जो Arduino आईडी में है, वो उधर से मैं एक कॉपी करने वाला हूँ और ये कोड जो हमने ऑलरेडी देखा है उसको मैं इधर पेस्ट करने वाला हूँ। अभी मेरा ये कोड इस सर्किट डायग्राम के लिए सिमुलेट होने वाला है, तो मुझे स्टार्ट सिमुलेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। अभी मैं स्टार्ट सिमुलेशन पे क्लिक कर रहा हूँ। पहला ग्रीन एलईडी ऑन हो रहा है, उसके बाद ब्लू एलईडी ऑन हो रहा है और ये सिमुलेशन टाइम दिखा रहा है इधर। So according to our requirement पहला ग्रीन एलईडी ऑन हो रहा है, उसके बाद ब्लू एलईडी ऑन हो रहा है, उसके बाद ग्रीन एलईडी ऑफ हो रहा है, उसके बाद ब्लू एलईडी ऑफ हो रहा है। तो इस तरह हमने ये प्रोग्राम एक्चुअल बोर्ड पे और सिमुलेशन में चेक किया है।